आई पील 2021 के 27 मुकाबले में दिल्ली के फिरोज सा कोटला स्टेडियम में चिन्ने सूपर किंग्स और मुंबई इंडियन्स के बीच खेला गया जिसमें मुंबई इंडियन्स चौज चीत कर पहले गेंदबाजी करने का निर्ने लिए चिन्ने सूपर किंग्स के बले बाजों में शुरुवात अच्छी रही भले रुदराज गायकवार्ट चौके से अपना खाता खोल के चार रन पर ही ट्रेंड बोल्ट की गेंदबाजी में हार्दिक पांडिया को कैस देकर आउट हुए लेकिन फाफ डुपलिसिस धीमी गती से खेलते हुए शांदार बल्ले बाजी किये वे अपना अर्धिशतक पूरा करके 28 गेंदों में 50 रन बना कर किरन पुलाड की गेंदबाजी में जस्पृत भूमरा को कैस देकर आउट हुए रुतुराज गायकवार्ड के बाद उत्रे मोहिनली शुरुवात से ही शांदार बल्ले बाजी करके चौके छको की बरसात किये वे अपना अर्धिशतक पूरा करके 36 गेंदों में 58 रन बना कर जस्पृत भूमरा की गेंदबाजी में क्विंटन डीकॉक को कैस देकर आउट हुए लगातार तीन विकेट गिरने के बाद उत्रे अमबाटी राइडू शुरुवात से ही आक्रमक खेल खेल रहे थे वे अपना अर्धिशतक पूरा करके 27 गेंदों में 72 रन बना कर नाबाद रहे और रविंद्र जडेजा अमबाटी राइडू के साथ मिलकर अच्छी साजेदारी निभा कर 22 गेंदों में 100 स्ट्राइक रेट के साथ 2 चौके की मदद से 22 रन बना कर अजय रहे इसी के साथ चिन्नई सूपर किंग्स 20 ओवर में 4 विकेट के नुकसान पर 218 रन बनाये दूसरी और मुंबई इंडियन्स की गेंदवाजी ट्रेंट बॉल्ड दोरा शुरुआत किया गया ट्रेंट बॉल्ड शांदार शुरुआत किये वे अपने पहली ओवर में 4 गेंद पर रुदराज गायक वार्ड का विकेट लेकर चिन्ने सूपर किंग्स को पहला जटका दिये और वे अपने 4 ओवर में 10.50 एकनौमी रेट के साथ 42 रन दिये धवल कुलकरनी 4 ओवर में 14.91 रेट के साथ 48 रन देकर एकसपेंسिव रहे और जस्पृत भूमरा भी इस मैश में अपना प्रभाव दिखा नहीं पाए वे अपने 4 ओवर में 14.91 रेट के साथ 56 रन देकर एकसपेंसिव रहे राहुल चाहर भी प्रभाव दिखाने में असफल रहे वे अपने चार ओवर में 8 इकनौमी रेट के साथ 32 रन दिये जेम्स निशाम दो ओवर में 13 इकनौमी रेट के साथ 12 रन दिये और किरन पोलार शांदार गेंदबाजी करके दो ओवर में 6 इकनौमी रेट के साथ 12 रन दे कर दो विकेट लिए लगातार तीन विकेट गिरने के बाद उत्रे अमबाटी राइडू शुरुआत से ही आक्रमक खेल खेल रहे थे वे केवल चौके छक्कों से ही 58 रन बनाए उन्होंने केवल 20 गेंदों में 20 वा आईपियल अर्धिशतक पूरा किया वे रविंद्र जड़ में 27 गेंदों में 266.67 स्ट्राइक रेट के साथ चार चौके और साथ छक्के की मदद से 72 रन बनाके मुंबई इंडियन्स के सामने एक भारी लक्ष्य रखने में मुख्य भूमी का निभाय चिन्ने सूपर किंग्स पहले ओवर में ही रुत्राज कायकवार्ड का विकेट ख चुरुआत से ही तूफानी बल्लेबाजी करके मुंबई इंडियन्स के गेंद बाजों के ऊपर काफी दवाव रखे वे 33 गेंदों में अपना अर्धिशा तक पूरा करके अपने करियर का चौथा आईपियल अर्धिशा तक पूरा किये वे फाट उप्लिसिस के साथ मिलकर 108 रणों की साजेदारी बनाके 112 रण पर भूमरा की गेंद बाजी में कीपर क्विंटन डीकॉक को कैस देकर आउट हुए वे अपने पारी में 36 गेंदों में 161.11 स्ट्राइक रेट के साथ 54 और 56 की मदद से 58 रण बनाये ओपनर फाडूपली सी शुरुवात से धीमी गती से खेल रहे थे वे स्ट्राइक रोटेट करते हुए बाउंडरीस लगा कर मोहिन अली के साथ पारी को सम्हालते हुए स्कोर को आगे बढ़ाए वे अपने IPL करियर में 20 वा अर्धिशतक पूरा करके किरन पोलाड की गेंद में 178.57 स्ट्राइक रेट के साथ दो चौके और चार छक्के की मदद से 50 रन बनाये मोहिन अली के विकेट गिरने के बाद कप्तान रोहित शर्मा किरन पोलाड को गेंदबाजी करने का अफसर देकर अच्छा निर्ने लिए क्योंकि वे अपने पहले ओवर में ही फाडूप की रेट के साथ 12 रन देकर दो विकेट लिए 219 रनों का भारी लक्षे का पीछा करने उत्रे मुंबई इंडियन्स के बल्लेबाजों का शुरुआत अच्छा रहा क्विंटन डिकॉक शांदार बल्लेबाजी करके कप्तान रोहित शर्मा के साथ मिलकर स्कोर को आगे बढ़ लेकिन वे 28 गेंदों में 38 रन बनाकर मोहिन अली की गेंदबाजी में उनी को कैस देकर आउट हुए कप्तान रोही शर्मावी शांदार बल्लेबाजी करके अपने पारी में 24 गेंदों में 35 रन बनाकर शर्दल ठाकूर की गेंदबाजी में रुतुराज काईकवार को कैस देकर आउट हुए तीसरे स्थान पर उत्रे सूर्य कुमार यादव केवल 3 रन बनाकर रविंद्र जड़ेजा की गेंदबाजी में MS धोनी को कैस देकर आउट हुए चौती स्थान पर उत्रे कुरनाल पांड या शांदार बल्ले बाजी करके किरन पलाड के साथ मिलकर अच्छी साजेदारी निभाए वे 17 ओर की तीसरी गेंद पर सैम करन के गेंदबाजी में LBW के रूप में आउट हुए वे अपने पारे में 30 गेंदों में 139.13 स्ट्राइक रेट के साथ 2 चौके और 2 छक्के की मदद से 32 रन बनाए कुंटन डिकॉक के बाद उत्रे किरन पलाड अपने फॉलादी बल्ले बाजी से चिन्ने सुपर किंग्स के गेंदबाजों को काफी परेशान किये वे अपना अर्धशतक पूरा करके 34 गेंदों में 87 रन बना कर नाबाद रहे कुंटनाल पांडिया के बाद उत्रे हार्दिक पांडिया भी ताबर तोड बाउंडरिस लगाए वे अपने पारी में 7 गेंदों में 2 छक्के की मदद से 16 रन बना कर सैम करन की गेंदबाजी में डुपलिसिस को कैज देकर आउट हुए साथवे स्थान पर उत्रे जेम्स निशाम बिना कोई रन बनाए सैम करन की गेंदबाजी में शर्दोल ठाकूर को कैज देकर आउट हुए इसी के साथ इस रोमांचक मैच में मुंबई इंडियन्स चार विकेट से जीत हासिल किये दूसरी और चिन्ने सूपर किंग्स की गेंदबाजी दीपक चाहर द्वारा शुरू किया गया दीपक चाहर अपने चार ओवर में 9.25 एकनौमी रेट के साथ 37 रन दिये सैम करन शांदार गेंदबाजी करके अपने चार ओवर में 34 रन देकर 3 विकेट लिये लुंगी नेकदी चाहर ओवर में 15.50 एकनौमी रेट के साथ 62 रन देकर एकस्पेंसिव रहे शर्दूल थाकूर अच्छी गेंदबाजी करके अपने चार ओवर में 14 एकनौमी रेट के साथ 56 रन देकर एक विकेट लिये और उन्होंने रोहित शर्मा का विकेट लिया सुर्य कुमार यादव को कैच आउट किया और मोहिन अली अच्छी गेंद बाजी करके एक ओवर दाल के एक नॉमी रेट के साथ एक रन दे कर एक विकेट चटका है और उन्होंने कुंटन डिकॉक का विकेट लिया किरन पोलाड शुरुआत से फॉलादी बल्लेबाजी करके लगातार बाउंडरिस जड़े वे चौथी विकेट के लिए कुर्णाल पांडिया के साथ अच्छी साजेदारी निभा कर इस मैच में मुंबई इंडियन्स को एक नई उमीद जगाए वे केवल 17 गेंदों में अपन भूमी का निभाए वे अपने पारी में 34 गेंदों में 255.88 स्राइक रेट के साथ 8 छक्के और 6 चौके की मदद से 87 रन बनाकर नाबाद रहे कुंटन डिकॉक भी शुरुआत से अच्छा खेले थे वे रोही चर्मा के साथ अच्छी साजेदारी निभा कर स्कोर बोर्ड को आगे बढ़ा रहे थे लेकिन वे मोहिनली के गेंदबाजी में 81 रनों पर उन्हीं को कैस्ट देकर पेविलियन लौट गए वे अपने इनिंग्स में 28 गेंदों में 135.71 स्ट्राइक रेट के साथ 4 चौके और एक छक्के की मदद से 38 रन बनाए कफ्तान रोहित शर्मा पॉज 8 वी ओवर की चौथी गेंद पर शर्दूल ठाकोर की गेंदबाजी में बाउंडरीज के पास रुदराज गायकवार को कैस्ट देकर आउट हुए वे अपने पारी में 24 गेंदों में 145.83 स्ट्राइक रेट के साथ 4 चौके और एक छक्के की मदद से 35 रन बनाए सैम करन शांदार गेंदबाजी करके कुरनल पांडिया, हार्दिक पांडिया और जेम्स निशाम का विकेट लिए वे अकेले गेंदबाज है जो इस मैच में किरन पोलाड को भी परिशान किये लेकिन उनका विकेट लेने में असफल रहे वे अपने चार ओवर में 8.50 एकनौमी रेट के साथ 34 रन देकर तीन विकेट लिए हैं